हेलो स्टूडेंट्स वेल्कम बैक टो एडू ओनलाइन मैसेल्फ दीपक कुमार वात्स एंड टुड़े इन दिस वीडियो we are going to discuss how to represent rational numbers on the number line number line पर rational numbers को हम कैसे represent कर सकते हैं अब यह rational numbers आपके पास जो होंगे represent करने के लिए वो हमार पास दो प्रकार के हो सकते हैं एक proper और दूसरा improper proper कौन से होते हैं जिनमे numerator denominator से छोटे होते हैं वो सारे जो rational numbers होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं proper कहते हैं जैसे 1 upon 2 4 upon 7 numerator 4 है हमारा denominator 7 है minus 3 upon 5 it is a negative rational number negative और positive दोनों को हम number line पर कैसे represent करेंगे यह आज हम सीखेंगे वीडियो को अंत्र तक जरूर देखें ध्यान से देखें आज के बाद आप यह नहीं कह पाएंगे कि rational number को number line पर कैसे represent करना हमें नहीं आता है लेकिन उसके लिए आपको वीडियो ध्यान से और अंत्र तक देखनी पड़ेगी अब देखें improper fraction कैसे होते हैं 5 upon 3 जिनमें numerator हमारा denominator से बड़ा होता है जैसे यह है आपका 5 upon 3 negative की बात करें तो minus 8 upon 5 इन्हें हमें number line पर represent करना है proper भी हो सकते हैं improper भी हो सकते हैं तो सबसे पहले आप यह ध्यान रख लें कि जितने भी proper rational numbers होंगे वो number line पर 0 से 1 के बीच में लाए करेंगे जितने भी positive proper होंगे वो plus 1 और 0 के बीच में लाए करेंगे जितने भी negative होंगे वो 0 और minus 1 के बीच में लाए करेंगे जितने भी proper होंगे I repeat जितने भी proper rational number होंगे positive होंगे तो 0 से plus 1 के बीच लाए करेंगे negative होंगे तो 0 से minus 1 के बीच लाए करेंगे अब improper कहां लाए करेंगे improper को सबसे पहले में क्या करना है उन्हें mixed form में convert कर लेना है जो भी आपको improper होते हैं उन्हें mixed form में convert कर सकते हैं यह आपको mixed form में दिये भी हो सकते हैं नहीं दिये हुए हैं तब भी आप क्या करेंगे mixed form में convert कर लेंगे जैसे 5.3 को हम लिख सकते हैं 1 hole and 2 upon 3 अब इस 1 hole and 2 upon 3 का क्या मतलब है जो whole number आएगा उसके बीच ये लाए करेगा one और उसके अगला जो integer आएगा उसके बीच तो one के बाद अगला integer क्या आता है two तो ये one और two के बीच में लाए करेगा five upon three कहां करेगा कैसे करेगा ये अभी हम देखेंगे फिलाल हमें ये देखना है कि proper और improper में क्या difference है ये कहां क महां लाए करेंगे तो मैंने बता है proper आपका zero से one के बीच में लाए करेंगे positive है तो positive side और negative है तो negative side improper के लिए हम देखेंगे कि उसमें जो whole part है वो कितना है जैसे minus eight upon five अगर हम बात करें तो इसको हम लिए सकते है minus one whole and three upon five it means minus one and plus three upon five minus one के आगे आपको और कितना जाना है three upon five जाना है और ये minus one और इसके आगे जो integer आएगा minus two इन दोनों के बीच में लाए करेगा तो आएगे देखते हैं कि exact position हम कैसे पता करें एक number है हमारे पास one upon three और minus one upon three इन्हें हम number line पर represent करने के बाद देखेंगे इनको कैसे कर सकते हैं और एक हमने लिया हुआ है improper जिसको हमने mixed form में convert किया हुआ है आप इसको four one जा four and three seven upon four भी कह सकते हैं और one whole and three upon four ये आपको exercise में इस तरह से दिया हुआ है इसलिए मैंने इसको ऐसा लिखा है तो अभी क्या करना है हमने सबसे पहले एक number line एक line हम draw करेंगे इसके दोनों तरफ हमें ये निसान बनाने होते हैं चुकि ये line है और line segment नहीं है ये दोनों side extend हो सकती है infinitely अब इसमें हमें क्या करना होता है equal equal gaps पर हम अपने ये numbers को show करने के लिए sign लगाएंगे सब के बीच में ध्यान रखेंगे कि ये gap equal होना चाहिए अब इनके हमें naming करनी है अब देखिया इसको हमने क्या किया 0 ये plus 1 और left में जाएंगे minus 1 plus 2 minus 2 plus 3 minus 3 इस थरह से हम numbering कर लेंगे अब हमारे पास ही हमारी एक number line आ गई है इसमें आपको ध्यान रखने वाली क्या बात है ये आपको ध्यान रखना है कि जितने भी ये gaps हैं वो आपके सारे equal होने चाहिए सभी numbers के बीच में gap equal होना चाहिए और जो number हमें represent करना है वो number line पर कहां आएगा क्या वो number हमारे पास available level है जैसे ये क्या है proper rational number है तो ये तो 0 से 1 के बीच में ही आएंगे positive है और एक negative है तो हमारे पास 0 से 1 और 0 से minus 1 है और ये 1 hole and 3 upon 4 है तो ये 1 और इसके आगे दूसरे integer 2 के बीच में आएगा तो 1 और 2 के बीच में आएगा तो हमारे पास number line है कभी कभी आपके पास 7 हो सकता है 7 whole and 3 upon 4 आपको represent करना है तो उस case में आपको क्या करना है ये number line आपकी 7 तक जानी चाहिए और अगर आपको minus में represent नहीं करना है तो जरूरी नहीं है कि आप 0 को यहाँ बीच में ले आप 0 को यहाँ भी ले सकते है और इसके आगे plus 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 आगे जा सकते हैं जो number आपको represent कर हमें क्या करना है अब देखना है हमें जो proper है जैसी proper है हमारा इसको represent करना है पहले हमें तो इसमें देखेंगे इसका denominator क्या है इसका denominator है 3 पहला तो देखेंगे positive है negative तो पहला number हमारा positive है तो plus 1 और 0 के बीच में आएगा अब इसमें कहां आएगा यह पता करने किना हम क्या करत में divide करना है तो इसके लिए three equal parts में divide करने के लिए हम यहां two signs लगाने होते हैं जितने part में divide करना है उससे एक कम हम line draw करते हैं यहां देखें क्या one part यह हो गए आपका second part यह और third part यह तो three equal part में हमने इस zero से one के बीच के part को divide कर लिया है जो क्यों किया है क्योंगी हमारा denominator three था अब इसमें जो आपका first है यह यह आपका कहलाएगा one upon three जो second होगा आपका यह कहलाएगा आपका two upon three और यह third आपका कहलाएगा three upon three मतलब one इसलिए हमने तीन नहीं खीची थे क्योंकि 3rd आपका यही रहेगा 3 upon 3 यह आपका 1 हो जाएगा हमें रेपरजन करना 1 upon 3 तो यह first 1 will be 1 upon 3 ऐसे ही अगर हमें negative में रेपरजन करना माइनस 1 upon 3 तो 0 से माइनस 1 के बीच में हमें क्या करना है two lines हम draw करेंगे जो इसको 3 equal part में divide करें lines 2 draw करेंगे part 3 हो जाएंगे और कितना लेना है 1 लेना है तो minus 1 यह आपका first वाला हो जाएगा minus 1 upon 3 यह हो जाएगा आपका minus 2 upon 3 और हमें represent करना है minus 1 upon 3 तो हम इसको कर देंगे और अगर minus 2 upon 3 करना होता तो यह हो गया हमारा अभी देखेंगे 1 whole and 3 upon 4 तो 1 whole and 3 upon 4 का क्या मतलब है 1 plus 3 upon 4 इसका मतलब 1 के आगे जाना है और कहां तक 2 1 और 2 के बीच में यह लाए करेगा और इसके बीच में कहा है का यह है पता करने के लिए क्या देखेंगे हम जो हमारा whole part था वो उससे अलग जो हमारा rational number बचा 3 upon 4 इसका denominator देखेंगे हम क्या है 4 है तो हमें इसके आगे जो हमाएं number है 1 से 2 के बीच में 4 equal part में हम इसको divide करेंगे 1, 2 and 3 तो 4 part में divide करने के लिए हमें 3 line draw करनी होंगी और अब इसमें हमारा यह हो जाएगा 1 upon 4 यह हो जाएगा 2 upon 4 और यह हो जाएगा 3 upon 4 तो that will be our required number 1 whole and 3 upon 4 1 whole यहां तक हो गए आपका और इसका के 1 upon 4, 2 upon 4 and 3 upon 4 ऐसे ही हमें अगर यह minus में करना होता, minus 1 whole and 3 upon 4 तो हम minus 1 के आगे जो हमारा space है इसे हम 4 equal part में divide करते और यह हो जाता हमारा minus 1 whole and 1 upon 4 this 2 upon 4 and this 3 upon 4, so this way we can represent rational numbers on the number line एक और example के साथ देखते हैं हम, next मैंने आपके लिएक number लिया हुआ है आपकी book से ही है 2 upon 2 5 is equal to 2 plus 2 upon 5 can be written इसको हम ऐसे लिख सकते हैं अब हमें number line बनानी होगी जैसा हमने अभी पीछे discuss किया था 2 plus 2 upon 5 मतलब क्या है इसका 2 और 3 के बीच में आएगा क्योंकि 2 हमारा whole है तो 2 और 3 के बीच में आएगा और कहां आएगा इसको हम आगे जो number हमें represent करना उसका denominator क्या है 5 तो इसको 5 equal part में divide करेंगे उसके लिए में 4 यहाँ पर lines draw करनी होंगी और यह 5 equal part में divide हो जाएगा so first one will be 1 upon 5 and second one will be 2 upon 5 तो हमें क्या represent करना है this one that will be 2 whole and 2 upon 5 अगर हमें negative में एक number मैंने लिया minus 2 whole and 5 upon 6 यहाँ पर देखेंगे आप 2 upon 6 5 था यहाँ क्या 5 upon 6 है और whole में क्या है आपका 2 और minus 2 और minus 3 के बीच में आपका यह number लाई करेगा और minus 2 और minus 3 के बीच में जो हमारा part है उसे में 6 equal part में divide करना है चुकि denominator क्या है 6 है तो आप इसको क्या करेंगे 6 equal part में divide करने के लिया 5 lines दो करेंगे 1 2 3 4 5 and this will be the 6 one अब हमें क्या repeat करना है 5 upon 6 तो 1 2 3 4 and that will be 5 so this will be the position of minus 2 whole and 5 upon 6 so this way we can represent any rational number on the number line hope now you have understand the procedure to represent these type of numbers on the number line hope you have enjoyed the video and thank you for watching add online और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब बटन पर किलिक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे ताकि आपको आने वाली वीडियो मिलती रहें और बैल आइकन पर किलिक करना ना भूलें जिससे कि आपको आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहें झाली वाली वीडियो मिलती रहें